कि पेशेंट को लूटा जाए और
की बजाय उसकी लाश का मुंह देखना पड़ता है। आखिर अजमेर पर कोई भी जांच आज तक नहीं हुई है।
कि इन्होंने उसका स्वाइन फ्लू का टेस्ट कराया, स्वाइन फ्लू की टेस्ट सात तारीख को नेगेटिव थी। निजी अस्पताल केवल डेथ सेंटर बन चुके हैं। संवेदना नहीं है, सरकार को ऐसे अस्पतालों को तुरंत बंद करना चाहिए, कोई संवेदना नहीं है। पैसे लूट के मरीज की लाश पकड़, फिर उसके बाद
सरकार और प्रशासनिक अधिकारियों ने ऐसे निजी अस्पतालों के ऊपर कोई जांच क्यों नहीं बैठाई?
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
नमस्कार, मैं सुशील पाल और आप देख रहे हैं MTTV INDIA। आज KshetrapalHospital ajmer, जो अजमेर का एक निजी अस्पताल है, प्राइवेट अस्पताल है, वहाँ पर जमकर हंगामा मचा। हंगामे का कारण एक मरीज की मौत। एक महिला, बुजुर्ग महिला थी, उनकी मौत हो गई। उस मौत के पीछे के बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिन्होंने कई सवालिया निशान अस्पताल के ऊपर खड़े कर दिए। अजमेर शहर से कई मर्तबा निजी अस्पतालों के अंदर ऐसे मामले सामने आए हैं और उन मामलों के सामने आने के बाद जो मरीज के परिजन होते हैं उन्हें लाश को अस्पताल से ले जाना पड़ता है। यानी कि जो आदमी इलाज कराने निजी अस्पताल में आता है उसको वहाँ से अपना, आ, मरीज जो होता है वो सही की बजाय उसकी लाश का मुंह देखना पड़ता है। आखिर ये अजमेर में कब तक चलता रहेगा और ऐसा चल क्यों रहा है? और इसके पीछे जब हमने थोड़ी सी पड़ताल की तो एक बात सामने आई कि कहीं ना कहीं निजी अस्पताल की कोई ना कोई कमी रह जाती है, लेकिन इस कमियों के ऊपर कोई भी जांच आज तक नहीं हुई है और ना ही किसी ने उठाने की कोशिश की, किसी ने भी सवाल उठाने की कोशिश नहीं की। लेकिन MTTV INDIA अब सवाल कई तरीके के उठा रहा है प्रशासनिक अमले और सरकार और निजी अस्पताल तीनों पर कि आखिरकार सरकार और प्रशासनिक अधिकारियों ने ऐसे निजी अस्पतालों के ऊपर कोई जांच क्यों नहीं बैठाई। और सबसे बड़ी बात, क्या यहाँ पर जो डॉक्टर काम कर रहे हैं वो सही इलाज दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, इसकी आखिरकार जांच करेगा कौन? खैर, 16 जनवरी को जिस बुजुर्ग, अ, महिला की मौत हुई, उनके परिजन के घर इस वक्त हम मौजूद हैं उनसे बातचीत करने के लिए, और उनसे हम बातचीत करते हैं कि क्षेत्रपाल हॉस्पिटल में आखिरकार मामला पूरा हुआ क्या था, किन कारणों से ये मौत हुई है और क्या लापरवाही अस्पताल की रही है। अ, सर, वैसे तो मैं, अ, क्षमा चाहूँगा कि ऐसे वक्त में मैं आपके पास आया हूँ, लेकिन फिर भी हम ये जानना चाहते हैं कि निजी अस्पताल में आखिरकार ये हुआ क्या था।
निजी अस्पताल केवल डेथ सेंटर बन चुके हैं। इनका एक ही उद्देश्य है कि पेशेंट को लूटा जाए और उसको मौत के घाट उतार दिया जाए। कुल मिलाकर ये कहा जाएगा कि क्षेत्र अस्पताल केवल एक शमशान का अड्डा, जिसको मौत चाहिए वो क्षेत्रपाल अस्पताल में जाके भर्ती हो जाए। चार एक बीस को मेरी वाइफ को चेस्ट इन्फेक्शन के कारण मैंने भर्ती कराया। डॉक्टर प्रतीक कोठारी ने कहा सबको दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक हो जाएंगे, थोड़ा दो तीन दिन ट्रीटमेंट चलेगा, ठीक हो जाएंगे। इनको आईसीयू में एडमिट की एडवाइस कर देगी। मैंने कहा ठीक है, बहुत मीठी मीठी बातें करते हैं साहब, कोई इशू नहीं है।
बाईपैप पर रखा, ऑक्सीजन लगा दिया, बोले ठीक है साहब कल तक छुट्टी दे देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। शाम को मुझे घर था तो मुझे फ़ोन आता है साहब पेशेंट सिंक कर रहा है, क्रिटिकल कंडीशन है, वेंटिलेटर पे लेना पड़ेगा। इन्होंने हमारे जाने से पहले वेंटिलेटर पे उसको ले लिया, फिर वहाँ जाके हमसे एक फॉर्म पे दस्तखत करा लिए जो रूटीन में सबसे कराते हैं।
हम्म।
तीन दिन तक उनको वेंटिलेटर पर रखा और साहब इनका सी ओ टू अच्छा हो गया, ओ टू अच्छा हो गया, वेंटिलेटर से उतार दिया।
हम्म।
रात को फिर हम पहुँच घर आ गए शाम को खाना खाने के हिसाब से, फिर कहा साहब इनकी कंडीशन वापस क्रिटिकल हो रही है, वापस वेंटिलेटर पे हमने रख दिया।
हम्म। हम्म।
हाँ ठीक है साहब, डॉक्टर आप हो, रखो।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर बोला साहब इनकी ट्रैकोस्टॉमी करनी पड़ेगी, श्वास नली में हल्का छेद करके जो मुंह से सांस लेते हैं उससे ईजी रहेगा, सीधा करना पड़ेगा। मैं कहा ठीक है, तो डॉक्टर रोहतास शर्मा ने इनकी ट्रैकोस्टॉमी दस तारीख को कर दी, नौ या दस तारीख को कर दी, जो रिकॉर्ड की बात है।
हम्म। हम्म।
फिर इनका बोला साहब हमने कफ एक्सपेल आउट कर लिया है, अब ठीक हो जाएंगे। इसी बीच मुझे मालूम पड़ा कि इन्होंने उसका स्वाइन फ्लू का टेस्ट कराया, स्वाइन फ्लू की टेस्ट सात तारीख को नेगेटिव थी, पर इनको आइसोलेशन में रखा, चार पाँच छः सात को लगातार स्वाइन फ्लू का इलाज कर, जब जबकि पेशेंट स्वाइन फ्लू का पेशेंट था ही नहीं।
हम्म। हम्म।
उस आइसोलेशन वार्ड से इनको क्लेप्सिबिला निमोनिया हो गया और एक होमोकोकुलस बैक्टीरिया डेवलप हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो क्लेप्सिबिला बैक्टीरिया बहुत नोटोरियस बैक्टीरिया होता है जो इनके आइसोलेशन वार्ड से एक्वायर हुआ।
हम्म।
फिर उसका ट्रीटमेंट चालू कर दिया, हैवी एंटीबायोटिक चालू कर दी इन्होंने देना। फिर दस जैसी ट्रैकोस्टॉमी की, मेरी वाइफ होश में आ गई। डॉक्टर रोहिताश शर्मा ने ट्रैकोस्टॉमी अच्छे तरीके से की, जब जो भी था उन्होंने किया, बोला ठीक है साहब आप बोलना चालू होगी, मुंह से हमने पाइप इनका पाइप हटा लिया, बोलना चालू हो जाएगी। फिर मेरी वाइफ इनकी लगातार शिकायत करती थी कि साहब मेरे को तंग करते हैं, चाय नहीं देते हैं, मेरे को तंग करते हैं, ह्यूमिलेट करते हैं, इनको लगातार लिख लिख के देती, बोल नहीं पाती थी।
हम्म। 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 हम्म।
मैं इनसे बोलता था साहब क्या कर रहे हैं, बोला नहीं साहब ठीक हो जाएगी, विश्वास रखो ठीक हो जाएगी। मैं इनके विश्वास पर आश्रित रहा, क्योंकि हमारे पास हम कोई लीगल मेडिकल हैंड तो है नहीं, हम जनरल आदमी हैं जो मेडिकल टर्मिनोलॉजी के बारे में समझते नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
इनके विश्वास और आश्वासन के आधार पर कहा साहब एक दो दिन दो दिन खींचते रहे, पर अल्टीमेट इनका उद्देश्य था कि मरीज को लूटा कैसे जाए।
हम्म। हम्म।
कुल मिला के सफ़ेद कोट के खूनी लुटेरे। डॉक्टर प्रतीक कोठारी ने आनंद अग्रवाल के पास रेफर कर दिया, उसने गैस्ट्रो वाले पर रेफर कर दिया, उसने जनरल सर्जन विवेक शर्मा के पास रेफर कर दिया, उसने डॉक्टर अंकुर माथुर के पास। कुल मिला के रेफरेंस का खेल चल रहा है और मरीज को केवल एटीएम समझते हैं, कोई संवेदना नहीं है, कोई इनकी भावना नहीं है। मरीज को केवल लूट तंत्र का, तो ये अस्पताल बंद होने चाहिए, इनका राष्ट्रीयकरण होना चाहिए, होना चाहिए। और कुल मिला के ये रेलवे अस्पतालों के मरीज को भी यहाँ लेके आते हैं और उनको भर्ती करके रेलवे मंत्रालय को करोड़ों रुपए का चूना लगाते हैं और सरकार को वित्तीय घाटा पहुंचा रहे हैं। कुल मिला के ये लूट के अड्डे बने हुए, कोई संवेदना नहीं है। डॉक्टर मरीज का मजाक उड़ाते हैं, उसको ह्यूमिलेट करते हैं, तंग करते हैं, इन्होंने उसको टॉर्चर करके मारा।
अच्छा, अच्छा सर,
ये ला-, डॉक्टर लापरवाही नहीं है, ये ब्रूटल मर्डर है।
हाँ, हाँ सर एक बात बताइए, आ, आपकी जो पत्नी थी उनको स्वाइन फ्लू नहीं था, लेकिन फिर भी उनका स्वाइन फ्लू का ट्रीटमेंट चल रहा था, ये बात आप कह रहे हैं।
मेरे पास हाँ उनका ये मैंने जब डॉक्यूमेंट दिए उससे मालूम पड़ा।
हाँ।
वहाँ के स्टाफ के लोगों ने मुझे बताया साहब स्वाइन फ्लू का ट्रीटमेंट दे रहे हैं, सात तारीख को रिपोर्ट नेगेटिव आ रही है, छः तारीख को उसका आपका सैंपल कलेक्ट करके माइक्रोबायोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट जेएलएन भेज रहे हो, सात तारीख को जब नेगेटिव रिपोर्ट आ गई उससे पहले ट्रीटमेंट चालू है।
हम्म। हम्म।
और जो उन्होंने रेफरेंस स्लिप भेजी मेडिकल कॉलेज के अंदर, उस पर लिख रहा patient admitted in isolation ward, और जो वहाँ से जब रिपोर्ट आई वो भी आइसोलेशन वार्ड को आई, तो आइसोलेशन वार्ड से इनको संक्रमण हुआ, तो इसलिए मौत के जिम्मेदार यही हैं, ये डॉक्टर हैं, कोई लापरवाही नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
ये चाहते थे पेशेंट को और कोई इंफेक्शन डेवलप हो और कोई निमोनिया डेवलप हो और गंभीर तरीके का बैक्टीरिया डेवलप हो, ताकि हमें अधिक से अधिक रख के पैसे मिलते हैं। डॉक्टर रोहतास शर्मा ने एक बार कहा था वेंटिलेटर की आवश्यकता नहीं है, इनको उतार दो, चौदह तारीख को कहा था उतार दो, बोला नहीं, उनको डाटा नो कि नहीं साहब ठीक है, दो दिन और चलने तो हमारे बारह पंद्रह दिन मरीज चलता रहे, मीटर घूमता रहेगा। तो कुल मिला के ये लूट के अड्डे हैं, मौत के अड्डे हैं और कुल मिला के इनमें कोई संवेदना नहीं है। सरकार को ऐसे अस्पतालों को तुरंत बंद करना चाहिए। ये डॉक्टर असक्षम है, नर्सिंग स्टाफ भी असक्षम है, केवल इनको पैसा चाहिए, कोई संवेदना नहीं है। पैसे लूट के मरीज की लाश पकड़। फिर उसके बाद सोलह तारीख को सुबह पौने ग्यारह बजे मेरे ताऊ जी के लड़के इनसे मिले। सोलह तारीख को सुबह आठ बजे साढ़े सात बजे मैं मिला, वही कहते मुझे घर ले जाओ, मुझे मार डालेंगे, डॉक्टर बहुत बेकार है यहाँ के, लिख के दिया मुझे। मैंने डॉक्टर से कहा क्या हो रहा है, बोला नहीं आप ठीक रहिए, पेशेंट की ऐसी स्थिति होती है, आईसीयू पेशेंट ऐसे बोलता है। फिर साढ़े ग्यारह बजे करीब एक चपड़ासी बाहर आया, साहब अंदर बुला रहे हैं, अंदर गए तो साहब इनका हार्ट अटैक हो गया, पेशेंट रिकवर कर गया। फिर एक नोट शीट बनाई कि साहब हम इनको अपने रिस्क पे हायर सेंटर में लेना चाहते हैं, patient is alive. Doctor Anand Mathur ने मुझे कहा, डॉक्टर प्रतीक कोठारी ने, जबकि मुझे स्टाफ के एक आदमी ने कहा कि आपका पेशेंट एक्सपायर हो चुका है, एक वहाँ की वहीं के एम के स्टाफ ने मुझे कहा ये आपको मूर्ख बना रहे हैं। मैंने उस पर डॉक्यूमेंट पर दस्तखत नहीं करे।
ओके, मतलब आप कह रहे हैं कि वेंटिलेटर पर आ, आपकी आ, जो पत्नी थी वो पहले ही मर चुकी थी और उनको रख दिया था उस पर।
पहले रख दिया था उसके, उनकी मतलब कृत्रिम कृत्रिम रूप से साँसें चला रहे थे।
हाँ।
बोले साहब हम अपने रिस्क पे ले आ रहे हैं, हायर सेंटर ले आ रहे हैं, जबकि मरीज मर चुका था, हम ताकि मौत की जिम्मेदारी किसी अन्य अस्पताल पर आवे, ये बचना चाहते थे उस लाइबिलिटी से। वास्तविकता है कि इनके कृत्यों से, इनकी लापरवाही से और इंटेंशनल एक्ट से, डेलिबरेट एक्ट से उसकी मौत हुई है।
हम्म।
और आइसोलेशन में क्यों रखा गया है, इसके पास इसका कोई जवाब उनके पास नहीं, कोई जवाब देने को तैयार नहीं होता। केवल इनका उद्देश्य है पैसे बनाना, मरीजों को लूटना। तो जो मरीज दुखी हैं, जो इनसे पीड़ित हैं, उनको सामने आना चाहिए, कोई बोलता नहीं है। और फिर डेथ सर्टिफिकेट के बगैर तो डेड बॉडी मूव हो ही नहीं सकती।
हम्म। हम्म।
मैंने सारे पैसे इनको पेमेंट कर दिए, मतलब रसीद, पैसे की रसीद, डेथ सर्टिफिकेट और सारे डॉक्यूमेंट आपको घर पहुंचा दिए जाएंगे, इनके पी आर ओ ने कहा।
अच्छा, जब आज सुबह जब वहाँ पे बहुत हंगामा मचा तब अस्पताल की ओर से एक बात और कही जा रही थी कि आपने जो फीस है उस फीस को वहाँ जमा नहीं कराया, ये क्या मामला है?
मैंने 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 पूरे पैसे जमा करा दिए, बगैर पैसे जमा कराए तो डेड बॉडी देते ही नहीं है। मैंने पूरे पैसे जमा, चूँकि पैनिक कंडीशन में था, मुझको वहाँ के ए पी आर ओ ने कहा साहब आप घर जाइए, हम पहुँचा देंगे, अंकल आप बहुत पैनिक कंडीशन में हो, आपकी तबीयत बिगड़ जाएगी, आप घर जाओ। तो मैंने उन पर विश्वास किया, तो फिर विश्वास के आधार पर इन्होंने सब पैसे अपने जिम लिए, सारे काम खत्म कर दिए। तो कुल मिला के ये संवेदना कुछ नहीं है। नौ से डॉक्टर काम करते हैं, प्रतीक कोठारी, आनंद अग्रवाल, डॉक्टर विवेक शर्मा, ये सब मिला के कोकस बना हुआ है। मरीज को कैसे लूटना है, ये लाशों के लुटेरे हैं, ये सफ़ेद कोट के खूनी लुटेरे हैं। तो इन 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 लुटेरों पर इनको जेल होनी चाहिए, इन पर लगाम कसनी चाहिए और समाज को इनका बहिष्कार करना चाहिए और सरकारी अस्पतालों में इलाज कराना चाहिए।
अच्छा
जिसको लुटना है, अपनी मौत का सामान चाहिए, शमशान घाट पहुंचना है तो इन अस्पतालों में जाए।
बाबू जी, एक आखिरी सवाल और कि क्या किसी प्रकार का कोई लीगल एक्शन आप इन अस्पतालों पर ले, लेंगे क्या?
बिल्कुल बिल्कुल लीगल एक्शन लेंगे। अभी हम अब पीड़ा में, सोलह तारीख को मेरी पत्नी की डेथ हुई है, उम्र केवल पचपन साढ़े पचपन साल थी, कोई ज़्यादा उम्र नहीं थी। इन्होंने आशयपूर्वक उसको मौत के मुंह में ढके धकेला, पैसे के पैसे ले लिए, उसको मौत को मुंह में दे लगा, उसका उपवास उड़ाया, उसको टॉर्चर किया, उसको मानसिक यातनाएं दी। डॉक्टर प्रतीक कोठारी और आनंद अग्रवाल, ये दोनों मतलब बिल्कुल निकृष्ट व्यक्ति हैं, दरिंदे हैं, दरिंदे।
ये खूनी दरिंदे हैं दोनों।
तो निजी अस्पतालों से ऐसी बहुत सारी खबरें लगातार आती रहती हैं। कई पीड़ित खुलकर सामने आते हैं, कई नहीं आते हैं। लेकिन MTTV INDIA ये चाहता है कि जो भी लोग निजी अस्पताल से इस तरीके से परेशान हैं उनको खुलकर अपनी बात को रखना चाहिए, जिससे कि प्रशासनिक अधिकारी और सरकार दोनों को ये पता चले कि आखिर निजी अस्पतालों में लूट का खेल चल कैसे रहा है। खैर, अब आपको बताते हैं कि जो क्षेत्रपाल अस्पताल के एडमिनिस्ट्रेटर हैं आलोक शर्मा, उनसे उनका इस पूरे मामले पर क्या कहना है। हॉस्पिटल में जो हंगामा हुआ था, उस हंगामे के दौरान जो पूरा घटनाक्रम हुआ, वकील वहाँ पर मौजूद रहे, उसके बाद में जो पीड़ित पक्ष के परिजन थे वो वहाँ पर मौजूद थे और इस वक्त हमारे साथ फ़ोन लाइन पर KshetrapalHospital के एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ चुके हैं आलोक जी। और आलोक जी इस वक्त हमारे साथ फ़ोन लाइन पर कनेक्टेड हैं। आलोक जी, आज अस्पताल में इतना हंगामा किस कारण से मचा?
नमस्कार साहब, इनका ना चार तारीख को इनकी वाइफ एडमिट थी, रानी सोनी जी, प्रीतम सिंह सोनी जो थे एडवोकेट हैं ये।
जी।
इनका सोलह तारीख को निधन हो गया था। सोलह तारीख को ये लोग आए थे शाम को, मतलब आफ्टरनून में, कि साहब इनका जो है, और इनके वकील पक्ष भी आए थे कि भाई इनका डेथ हो रही है, कोई बात नहीं, हम आपसे पूरी संतुष्ट हैं, आप डेड बॉडी दे दीजिए।
हम्म। जी।
और पेमेंट और उनके पास आधार कार्ड नहीं था, डेथ सर्टिफिकेट हम शाम तक जमा करा देंगे आपको।
जी।
तो उस समय तकरीबन एक लाख सत्तर हजार रुपये बाकी था, पचास हजार रुपये इन्होंने हमें चेक दिया था।
जी।
और नेक्स्ट डे इन्होंने हमें मेल किया कि हमने आपको पूरा पैसा दे दिया है कैश में, और जो पचास हजार अमानती राशि दी जा रही है उसको आपको मतलब जो चेक है वो हमें वापस लौटा दीजिए।
जी।
उस जबकि ऐसा ये हंड्रेड परसेंट झूठ है, ना तो उन्होंने एक लाख सत्तर हजार रुपये कैश यहाँ दिया है, ना उनके पास रिसीप्ट है इन सब चीजों की।
जी।
उसके बाद में हमारे लीगल एडवाइजर ने इनको भेजा वापस से, साहब ये आपका सही नहीं है, निराधार है ये सब सारी चीजें।
हम्म।
तो आज वो अपने सहयोगियों के साथ आए थे और काफी हंगामा किया हॉस्पिटल में, दो तीन चेयर भी तोड़ दी और काफी मतलब किया कि मरीजों की लापरवाही से और ये
हम्म। हम्म। तो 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 क्षेत्रपाल हॉस्पिटल ये कह रहा है कि जो परिजन थे उन्होंने मरीज के जो पैसे थे वो जमा नहीं कराए।
नहीं, दो लाख इक्कीस हजार कुछ रुपए अभी भी पेंडिंग चल रहे हैं टिल डेट।
अच्छा अच्छा, एक बात और जानना चाहते हैं, इस तरीके से आज वकील समुदाय वहाँ पर आया था, हंगामा भी हुआ था और जो बात आप कह रहे हैं उसके बावजूद अस्पताल के जो डॉक्टर हैं उन्होंने आखिरकार माफ़ी क्यों मांगी?
जी
क्या इसके ऊपर कोई और कार्रवाई KshetrapalHospital करेगा?
नहीं, किसी ने किसी ने किसी ने तो माफी नहीं मांगी, किसी हॉस्पिटल वाले ने, डॉक्टर ने माफी नहीं मांगी जिन्होंने रानी सोनी जी के इलाज दिया था। किसी सिंगल डॉक्टर ने इनको माफी नहीं मांगी है कि हमसे इलाज गलत हुआ, नहीं, नथिंग, किसी ने कोई माफी नहीं मांगी है सर।
हम्म। हम्म।
हम तो उस समय बोल रहे थे नहीं, हमारे डॉक्टर ने किसी ने कोई माफी नहीं मांगी है।
अच्छा, किसी ने कोई माफ़ी नहीं मांगी है? लेकिन लेकिन जो हमको पीड़ित पक्ष ने बात बताई है उसमें ये कहा गया है कि वहाँ पर कुछ सिख समुदाय के लोग भी थे, उनसे भी डॉक्टर ने माफ़ी मांगी और उसके साथ-साथ जो पीड़ित थे उनसे भी माफ़ी मांगी है।
ना ना ना, नहीं नहीं, अगर वो वो सिर्फ वो अगर ये बोलते हैं तो वो तो ये भी बोल सकते हैं सर हमने दो लाख इक्कीस हजार जमा कराए। <laughs> वो तो जब से बोल रहे हैं हमने ना पैसा जमा करा, हमारे डॉक्टर ने, हमारे अस्पताल के डॉक्टर ने किसी से कोई माफी नहीं मांगी है, जबकि वो तो उस समय मौजूद भी नहीं थे।
अरे ये अच्छा, एक एक सवाल और, जो पीड़ित यहाँ पे पेशेंट थी, इनको वाकई बीमारी क्या थी?
जी।
क्या इनको स्वाइन फ्लू था?
नहीं नहीं, इनका सर इनको H T N, D M second, O S A, bronchitis, asthma, और ये ऑलरेडी घर पे पहले अपना बाईपैप मशीन पर ही थी। और जो सोनी साहब हैं उन्होंने 10 दिन उनकी नज़रों में और क्षेत्रपाल हॉस्पिटल सबसे बढ़िया था। वो रोज सुबह शाम मेरे पास आते थे कि साहब तुम्हारा आपका अस्पताल मुझे बहुत पसंद आया, बहुत क्लियरिटी और बहुत मरीज भी लाए वो एक दो दिन अपने जान पहचान वालों को, कि साहब ये मैं पूरी तरह संतुष्ट हूँ।
हाँ। हम्म।
उसके बाद में उन्होंने जो अपना बेटा है दिनेश सोनी, उसका उन्होंने मुझे सीवी ला के दिया रात में 8:30 बजे कि साहब इसको आप यहीं अपॉइंटमेंट दे दो एज ए लीगल एडवाइजर।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने बोला ये तो बात की बात है सोनी साहब, आप पहले पैसे तो जमा कराओ। तो उन्होंने 50,000 का मुझे रात में 8:30 बजे चेक दिया, बोले सुबह आप अकाउंट में डलवा देना।
हम्म। हाँ।
ये तारीख है 15 तारीख की बात, 16 तारीख उनकी वाइफ एक्सपायर हो गई और उन्होंने इतना बड़ा ये सब कुछ किया।
हाँ। सर, इतना बड़ा अस्पताल, नामी अस्पताल है जिसका इतना अजमेर संभाग में नाम है। एक बात और, एक आखिरी सवाल और मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आखिरकार डेथ सर्टिफिकेट जो है वो क्यों नहीं दिया गया था और एक स्वाइन फ्लू की बीमारी का इलाज क्यों चल रहा था?
आपका सवाल बिल्कुल ठीक है। सुनिए साहब, आपका सवाल अगर उस समय की पोजीशन यही 16 तारीख को अगर हम ये बोलते कि साहब आप पेमेंट जमा कराओ, डेड बॉडी जब मिलेगी, तभी भी प्राइवेट अस्पताल गुनहगार कहलाता कि इन्होंने पैसों की वजह से डेड बॉडी नहीं दी।
हम्म। हम्म।
मैं आपको अपनी बात समझा पा रहा हूँ ना सर?
हाँ।
अगर नहीं होता, अगर आज हमने उनको उस समय बॉडी रिलीज करी, बाद में उनको बोला कि आप पेमेंट बाद में जमा करा देना, ये प्राइवेट हॉस्पिटल की इंसानियत थी।
हम्म।
और बाद में भी वही हुआ कि साहब पेमेंट की वजह से उन्होंने डेथ सर्टिफिकेट नहीं दिया।
हम्म। हम्म।
हमारा इंटेंशन बिल्कुल भी ऐसा नहीं था सर।
हम्म, सर सर इस एक सवाल का जवाब नहीं आया कि आखिर स्वाइन फ्लू जब नहीं था तो फिर स्वाइन फ्लू का इलाज क्यों चल रहा था?
नहीं इलाज ये सर, ये डॉक्टर प्रतीक कोठारी हैं पल्मोनोलॉजिस्ट, आप उनको लाइन पर मैं बोल देता हूँ, आ जाएंगे वो, आपको पूरा डिटेल उनके बारे में वो मेडिकल वाले बता देंगे प्लीज।
हाँ। हम्म, आगे कोई कार्रवाई आ, की जाएगी क्या सर अब? कोई लीगल?
सर इस, अभी हम 4 दिन से शांत इसलिए थे कि भैया चलो ठीक है जो भी है उनको सदमा लगा है, हम भी उनके वो चाहते थे उनकी आत्मा तो शांति मिले।
हाँ। हाँ।
देखते हैं अभी मैनेजमेंट क्या, प्रशासन क्या बोलते हैं उसे आपसे बताएंगे सर।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आलोक जी। ये आलोक शर्मा थे क्षेत्रपाल हॉस्पिटल से हमारे साथ।
Thank you sir.